है है हलो व्रीवन मार्केट ओपन हो चुका और मार्केट के अंदर हमें बहुत बड़ा गेपप देखने को बिल रहा है ठीक है तो जो भी हमने आप प्लान किया था प्री प्लान सेलिंग साइड का भी होता है मेरा चोटे मोटे गेपप यह फ्लेट ओपनिंग की केस में बट गेपप भी बहुत बड़ा है वें निफ्टी में 500 पॉन के आसपास है निफ्टी में 200 पॉन के आसपास इतने बड़े गेपप का रीजन क्या है यूएस में जो रेट है वो अंचेंट रही है तीसरी बार ठीक है तो वह पोजिटिव न्यूस को लेकर मार्केट में है तो वेट करते हैं अभी तो इतने बड़े जैब आपके बाद हम बाइंग सइड का एक टरीर फाइन आट करने की फुशेश करेंगे प्राइस एक्ष्ण को देखते हुए तो अभी वेट करते मार्केट ओपने देने का अलो लो यूवरिवेन तो देखिए मार्केट ओप देखिए अभी न तो उपर अपर साइड अवेलेबल है न डाउन साड अवेलेबल है तो समभल कर हमें काम करना होगा देखिए इतने बड़े गेप अब गेप डाउन के बाद थोड़ा काम करना मुश्किल हो जाता है ठीक है तो उसके अकोडिंग हमको डिसिजन बनाएंगे अगर नहीं कुछ समझ में आता है तो हम अभी वेट करेंगे पोजेशन को ठीक है तो अभी वेट करते हैं थोड़ा प्राइजेक्शन बनने देने का कि मार्किट ने मूव अच्छा किया है यहां से 200 पॉंट्स का मूव कर दिया है हेलो ब्रीबन तो देखी यहां पर हमें बैंक डिफ्टी में एक इस लेफल के आस पास से रेजेक्शन लेता हुआ दिख रहा है और यहां पर एब बैटन का भी फॉर्मेशन किया हुआ है तो कॉल सैट की बारे में सोचा जा सकता है तो देखते हैं पोजिशन बनाने का ट्राइ करते हैं इतने बड़े इपके बाब तो देखे हम उसी की डायरेक्शन में जाने का ट्राइ करेंगे थोड़ा सा वीट कर लेते हैं ठीक है तो देखिए हमने यहां पर पोजिशन बना लिए पूट साइट वे हमने काम किया है ठीक है निफ्टी के अंदर हमने काम किया और इस केंडल पर हमने एंट्री बनाई है अपनी पूट साइट की नो बच के 34 मिनद पर अगर हम जा के देखें। पोजिशन पर ओर में तो तो एकसुगँष्मद 166 में करिमाने जिके और अमारा इस्सक्रेक्न और इस्टरिकित और अधारगेट आप सकागव máxim एक ंधाख ≤ फिर टार्गेट को कम से कम 1-2 लेने का ट्राय करेंगे ठीक है तो अभी वेट करते हैं स्टोक लोस हमारा 10 पॉइंट का है 1000 के आसपास दो लोट हमने भाई किया है तो वेट करते हैं बताता हूं मैं आपको ट्रे लेने का रीजन तो देखिए हमने यहां पर अपनी पोजिशन को काड दिये ठीक है जो हमने आपको निफ्टी में पुटिसाइड में इंट्री बनाए तीस वाली के आसपास नोबच के 34 मिनट पर वो हमने यहां पर निकाल दिये ठीक है फाइफ पॉइंट के आसपास हमने इसमें बुक किये और दिकालने का रिजन में आपको बताता हूं आपको यहां पर मुझे इस पाइक देखने को मिला था तो टारगेट थो हमें बुटि को इस स्पैक में में पूरा बुक नहीं कर पाया तो इस स्पाइक में यहां कहीं जाके हमारा एकजेक्जूटर हुआ था ठीक हैं तो 5.20 आसपास हमने आप पर book किये 126 में भाई किया था 131 में इसको sell कर दिया ठीक है तो मैं आपको reason भी बताता हूँ मैंने target को बड़ा क्यों नहीं किया ठीक है otherwise मेरा target तो था कम से कम 30 point कि आसपास इसके अंदर तो मैं आपको reason explain कर देता हूँ कि market ने projection यह सा कुछ बिना रखा था market यहां से क्या कर रहा था यहां से hold करता हूँ दिखाए दे रहा था market को गिरना होता तो continue continue यहीं से market को fall कर देना चाहिए था बड़ मार्केट यहां से hold करने लग गया तो इसके chance जब उपर जाने के ज़्यादा बढ़ गए ठीके already market में चाहिए गेप अप हुआ है इसलिए हमने यहां पर ठीके इसके opposite trade किया था तो थोड़ा risk की था तो उसी risk को देखते हुए जब मुझे projection समझ में आया तो उसे साफसे मैंने यहां पर इस वाली candle में मैंने exit कर दिया था one is to one का target में को देखने को मिल गया था मैं one is to one पे निकल रहा था बट स्पाइक में हमसे five point ही only book up है तो four hundred and thirty रूपीज के आसपास हमारा आज का पूप रहने वाला है ठीके तो अभी देखते हैं थोड़ा इस टोप लोस अवेलेबल नहीं थे इस टोप लोस नीचे भी अवेलेबल नहीं थे बट निफ्टे ने क्या किया था multiple यहां पर breakout दे दिये थे तो यहां सिर्फ buyers ही काम कर रहे थे तो उनी buyers को हमने target करने के लिए यहां पर put side में काम किया हुआ था ठीक है अब प्राइजेक्शन को देखते हुए और वैसे तो मार्केट ने बाने स्टी वन का टार्गेट हमें इस कंडल में दिखा दिया था मैंने आपको इस टाइक प्राइस भी दिखा दिया देखिए इस spike में 10 points के आसपास हमें देखने को मिले बट अब क्या करें अब इतनी जल्दी तो execute order करनी पाता है इतनी तेजी से spike आया कि हम 1000 में इसको निकाल ली पाए और यहां कहीं अभी या तो हम कोई दूसरा trade बनाएंगे otherwise यह हमारा आज का trade रने वाला है आयोप आपको ट्रेडलने का reason समझ में आ क्या होगा और देखिए मैं तो suggest करूँगा कि इतने बड़े gap up या gap down के बाद आप avoid ही करिए market को because थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है market में काम करना market में अभी news की वज़े से market कभी कभी projection को भी follow नहीं करता है अपने इसाब से market काम करता है तो आपके गलत होने की chances ज्यादा हो जाते है वापर ठीक है हमने जब last week में काम किया था इस मन्त के जब इंडिया में भी news related जब market में trade हो रहा था ठीक है जब election news based पर trade हो रहा था तो market क्या कर रहा था चार्ड भी repeat कर रहा था और unexpected move वहाँ पर दे रहा था तो वैसे यह भी US की news है उस वज़े से market में इतना बड़ा गेप अप हुआ है और market कैसे भी react कर सकता है volatile रह सकता है sideways हो सकता है और nifty में हमने काम किया थ पास लेकिन फिर भी memory position में भी lows दिखाए रहा होता तो आई होप आपको ट्रेल लेने का reason समझ में आ गया होगा और exit होने का reason भी समझ में आ गया होगा तो मिलता हूं मैं आप से नए वीडियो में तब तक की लिए जय हैं दिन गुडबाय और अगर मैं गोई दूसरा trade करता हूं तो मैं आपको update कर दूँगा ठीक है तो wait कर तो that's all for today एक बार और हम देख लेते हैं order history में जाके order history की हम बात करें तो 934 पर हमने position बनाया था और 941 पर हमने position को exit कर दिया तो ठीक है झाल कर दो मार्चाने खार भूचियंग यां नाया रगपाइ